अगर आने वाले दिनों में आपको किसी महिला को चौराहे पर बुरी तरहे मारते हुए कोई वीडियो दिखता है तो आप चौकिएगा मत क्योंकि अफगानिस्तान में अब दोबारा तालिबान राज वापस आ गया है और उसके साथ ही वापस आ गया है तालिबान का वो कट्टर शरिया कानून जो शायद और तो को इनसान समझता ही नहीं है कई मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार अफगानिस्तान के जिंजिन इलाकों में तालिबान ने कबजा कर लिया है वहां महिलाओं के लिए कट्टर तालिबानी कानून को लागू किया जा रहा है शहर भर में पोस्टर लगवाय जा रहे हैं मस्जिदों से लाउड स्पीकर से अलान किया जा रहा है कि अब से सभी को तालिबानी कानून मानना होगा इस बेरहन तालिबानी कानून के तहट कोई भी महिला अकेले बाजार नहीं जा सकेगी उसके साथ घर के किसी मर्द का होना जरूरी है अगर महिला दुकान पर कोई समान लेने अकेले किसी मर्द के बिना चली गई है तो दुकानदार उसे समान नहीं देगा इसके अलावा लड़कियों का स्कूल जाना तक बंद कर दिया गया है स्कूल बंद करने से ना केवल उनकी आजजादी छीन ली गई है बलकि सपने देखने का हक भी उनसे ले लिया गया है ऐसी भी खबरे सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हो रही है कि तालीबान ने ये एलान किया है कि सभी लोगों को अपनी बेटियों की शादी तालीबानी लड़कों से करनी होगी विधवा औरतों की भी तालीबानी लड़ाकों से शादी करवाने का फर्मान सुनाया गया है तालीबान कल्चरल कमिशन के नाम से निकाली गई एक चिठी में कहा गया है कि जिन इलाकों में तालीबान का कबजा हो गया है वहां के मौलवी 15 साल से ज्यादा उम्र की लड़कियों और 45 साल से कम उम्र की विद्वा औरतों की एक सूची तालिबान को दे और इन सभी की शादी तालिबान के लड़ाकों से ही की जाए इसके अलावा महिलाओं को सर से पैर तर खुद को धकना आनिवारे है महिलाओं और बच्चियों का परदा करना बेहत जरूरी है महिलाओं का नौकरी करना तो सक्त मना है तालिबान के ये कट्टर कानून सिर्फ महिलाओं के लिए ही नहीं है औरतों को बेजान समझने वाले तालिबान ने एक दो कानून मर्दों के लिए भी बनाए है जैसे कि मर्दों को दाड़ी नहीं काटने का आदेश दिया गया है सभी मर्दों को पगड़ी पहनना भी जरूरी है इसके लावा सोशल मीडिया पर ऐसी भी खबरे हैं कि नए तालीबानी कानून के तहर की चोरी करने पर हाथ और पैर काट दिये जाएंगे समलेंगिक्ता को अपराद मानते हुए आरोपित मर्द को दिवार से नीचे गिरा कर मार डाला जाएगा पुरुषों के मस्जिद में नमाज नहीं पड़े जाने पर पिटाई का आदेश दिया गया है कबजे वाले इलाकों में लोगों को रात के बाद बाहर नहीं निकलने का आदेश दिया गया है जितने सक्त ये नियम कानून है उससे भी ज्यादा सक्त इन कानूनों को तोड़ने की सजा है किसी भी नियम को तोड़ने पर पत्थर से मार कर मौत की सजा का प्रावधान किया गया है ये हाला तब है जब तालिबान ने कहा है कि पिछली बार की तरहे इस बार वे ज्यादा कट्टर नहीं होंगे और सबके अधिकारों को ध्यान में रखते हुए फैसले लिए जाएंगे लेकिन सिर्फ और सिर्फ इसलामिक कानून के अधार पर तालिबान का ये नया वर्जन अफगानिस्तान के लोगों हास्तोर पर महिलाओं के लिए कड़वी यादों और अंधकार से भरे वर्तमान के अलावा और कुछ नहीं है अफगानिस्तान से अमेरिकी सेना के जाने के बाद तालिबान की ताक्कत जिस हिसाब से बड़ी है उससे तो माना जा रहा है कि आने वाले वक्त में अफगानिस्तान में सिर्फ और सिर्फ तालिबान का राज होगा